We are starting with chapter Valuation Under Customs. What are we going to learn in this chapter? Valuation. Which valuation? The value on which custom duty is levied. जिस वैल्यू पे कस्टम ड्यूटी को लगाया जाता है। और पता है उस वैल्यू को क्या बोलते हैं जिस पे कस्टम ड्यूटी लगाया जाता है? उसे कहते हैं assessable value. Right. Assessable value के बाद क्या किया जाता है, उस पे टैक्सेस की कंप्यूटेशन होती है, वो आप ऑलरेडी सीख चुके हो। आज जो हम सीखने जा रहे हैं वो सीखने जा रहे हैं एसेसेबल वैल्यू कैसे कंप्यूट करते हैं। Now assessable value can either be transaction value and it can be tariff value also. In most of the cases, ninety-nine percent of the cases, ninety-nine point nine nine percent of the cases, it is transaction value. But in few cases, it is tariff value too. Assessable value, tariff value भी हो सकता है। ट्रांजैक्शन वैल्यू क्या है, नाम से ही समझ में आ रहा है, जिस रेट पे ट्रांजैक्शन हो रहा है, जिस वैल्यू पे ट्रांजैक्शन हो रहा है। एक्सपोर्टर इंपोर्टर के बीच जिस वैल्यू पे ट्रांजैक्शन हुआ है वो है ट्रांजैक्शन वैल्यू, और इसी पे क्या लगाया जाता है, कस्टम ड्यूटी। लेकिन कुछ केसेस ऐसे भी हैं जिसपे ट्रांजैक्शन वैल्यू को इग्नोर कर देना है, वहां पे टेरिफ वैल्यू पे क्या लगेगा, कस्टम ड्यूटी। और ये टेरिफ वैल्यू कौन डिटरमिन करता है, गवर्नमेंट डिटरमिन कर देती है। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए सोयाबीन पे गवर्नमेंट ने ही टेरिफ वैल्यू डिटरमिन कर रखी है कि सोयाबीन की जो टेरिफ वैल्यू है वो है पचास रुपए पर लीटर। तो अब ट्रांजैक्शन वैल्यू यानी कि जो export import हो रहे हैं वो हो रहे हैं एक्चुअल में अस्सी रुपए पर लीटर पे, स्टिल कस्टम ड्यूटी किस पे पे करनी है, पचास रुपए, क्योंकि उस पर्टिकुलर आइटम का टेरिफ वैल्यू डिटरमिन्ड है। टेरिफ वैल्यू हालांकि डिटरमिन है बहुत कम आइटम के रिस्पेक्ट में है, लेकिन जिसके लिए भी टेरिफ वैल्यू डिटरमिन्ड है वहां पे टेरिफ वैल्यू पे ही कस्टम ड्यूटी पे करनी है। ऐसा भी हो सकता है कि ट्रांजैक्शन वैल्यू उस पर्टिकुलर आइटम का कम या ज्यादा कुछ भी हो, बट स्टिल टेरिफ वैल्यू। वैसे मैं आपको बता दूं कि आज की तारीख में अगर देखा जाए तो गवर्नमेंट जिन जिन आइटम पे टेरिफ वैल्यू के बेसिस पे कस्टम ड्यूटी ले रही है, गवर्नमेंट को नुकसान ही हो रहा है, क्योंकि ये जो टेरिफ वैल्यू डिसाइड की गई थी वो कुछ समय पहले डिसाइड की गई थी, कुछ वर्षों पहले डिसाइड की गई थी, और महंगाई के जमाने में हर दिन वैल्यूज बढ़ते जा रही है, तो ट्रांजैक्शन वैल्यू बहुत ही अधिक हो चुकी है। तो शायद जिन आइटम पे गवर्नमेंट आज टेरिफ वैल्यू के बेसिस पे कस्टम ड्यूटी ले रही है, अगर ट्रांजैक्शन वैल्यू पे ले रही होती तो ट्रांजैक्शन वैल्यू तो ज्यादा है। क्यों? क्योंकि महंगाई आती जा रही है, चीजों के भाव बढ़ते जा रहे हैं, ट्रांजैक्शन वैल्यू हाई होते जा रही है, तो शायद गवर्नमेंट को कस्टम ड्यूटी ज्यादा मिल रही होती। बहरहाल इन बातों से मुझे मतलब नहीं है, हमने समझ लिया कि वैल्यूएशन जो होती है वो ईदर ट्रांजैक्शन वैल्यू पे या फिर टेरिफ वैल्यू पे हो रही है। और ट्रांजैक्शन वैल्यू क्या है, जिस वैल्यू पे ट्रांजैक्शन किया जा रहा है इंपोर्टर और एक्सपोर्टर के बीच। Now अगर हम ट्रांजैक्शन करते हैं अगर हम ट्रांजैक्शन करते हैं तो ट्रांजैक्शन की कौन सी वैल्यू को लिया जाएगा? अब ये एक विषय आता है जो भाई import ड्यूटी की पहले बात करेंगे इसमें। देखिए इसमें वैल्यूएशन की बातें दो बार होंगी, एक बार हम वैल्यूएशन बताएंगे आपको import के लिए, दूसरी बार export के लिए। ठीक है, पहले हम import को फोकस करते हुए वैल्यूएशन की बात कर लेते हैं। अगर मुझे कोई एक्सपोर्टर विदेश से माल import में import विदेश से माल भेज रहा है जो मैं इंडिया में import कर रहा हूं, तो ट्रांजैक्शन के वैल्यू का मतलब कौन सी वैल्यू होगी? एक्सपोर्टर जिस प्राइस पर अपनी फैक्ट्री के गेट पे माल देने को तैयार है, एक्सपोर्टर जिस प्राइस पर अपनी एक्सपोर्टिंग कंट्री के पोर्ट तक पहुंचा दे के पहुंचा देने के बाद जो प्राइस लेने को तैयार है वो, या फिर मेरे हिंदुस्तान के पोर्ट तक पहुंचा देगा उस प्राइस को ट्रांजैक्शन वैल्यू बोलेंगे। कौन सी वैल्यू को ट्रांजैक्शन वैल्यू बोलेंगे? जैसे एक्सपोर्टर अलग अलग रेट कोट करेगा ना, अगर आप एक्सपोर्टर से कहोगे तुम्हारे दरवाजे से मैं फैक्ट्री के गेट से ही माल उठा लूंगा, तो भाई रेट कुछ और होगा। हम कहेंगे तुम एक काम करो, यू एस के पोर्ट तक माल पहुंचा दो, वहां से मैं माल उठवा लेता हूं, तो भाई रेट कुछ और कोट करेगा। मैं कहूंगा तुम हिंदुस्तान के पोर्ट तक माल पहुंचा दो, तो रेट कुछ और कोट करेगा। तो ये ट्रांजैक्शन वैल्यू क्या है? तो फिर से आपको बताता हूं, वो ट्रांजैक्शन वैल्यू का मतलब होता है हिंदुस्तान के पोर्ट तक जिस रेट पे माल पहुंचाया जाएगा उसे कहा जाएगा ट्रांजैक्शन वैल्यू। अगर वो हिंदुस्तान के पोर्ट तक माल नहीं भी पहुंचाता है तो हिंदुस्तान के पोर्ट तक पहुंचने की जो वैल्यू है उसी को ट्रांजैक्शन वैल्यू कहा जाता है। गवर्नमेंट उस पर कस्टम ड्यूटी कैलकुलेट करती है। क्लियर है बात सबको? आइए चलिए देखना शुरू करते हैं। What we are studying in this chapter, chapter का नाम है Valuation Under Customs, ठीक है, और ये क्या है? Value on which custom duty shall be levied. और जिस वैल्यू पे कस्टम ड्यूटी लगाई जाती है उसे बोला क्या जाता है? उसे बोला जाता है एसेसेबल वैल्यू, ठीक है, शॉर्ट में हम इसको बोलते हैं एवी। और ये एसेसेबल वैल्यू या तो ट्रांजैक्शन वैल्यू होगी और या फिर क्या होगी, टैरिफ वैल्यू होगी, ठीक है। ट्रांजैक्शन वैल्यू ये बताया गया है सेक्शन चौदह सबसेक्शन वन में, ठीक है, और टैरिफ वैल्यू बताया गया है सेक्शन चौदह सबसेक्शन टू में।
Customs act nineteen sixty two का ये सेक्शन है। सेक्शन कहां का है? Customs act nineteen sixty two. Fourteen one में ट्रांजैक्शन वैल्यू, फोर्टीन टू में टैरिफ वैल्यू। अब ध्यान दीजिएगा, मैं जो कहने जा रहा हूं इन दोनों सेक्शन को रट लीजिए, याद कर लीजिए। क्यों? क्योंकि ऐसा भी हो सकता है कि एग्जाम में आपको ये बोल दे सीधे कि valuation has to be done under section fourteen subsection one. वो बता ही नहीं रहा है ट्रांजैक्शन वैल्यू, टैरिफ वैल्यू वो बोल ही नहीं रहा है, वो बोल रहा है valuation is to be done as per section fourteen subsection two. तो कभी कभी सिर्फ सेक्शन की रेफरेंस ले ली जाती है और आपको ट्रांजैक्शन वैल्यू और टैरिफ वैल्यू नहीं बताया जाता है, इसलिए मैं यहां पे सेक्शन याद करने को आपको कह रहा हूं। आपको पता ही है सेक्शन मैं बहुत रेयरली आपको याद कराता हूं, सेक्शन यहां पे बोल रहा हूं, इसलिए जरूरी है ये सेक्शन याद करना, क्योंकि वैल्यूएशन में हो सकता है वैल्यूएशन के मेथड का नाम लिया ही ना जाए, सेक्शन का नाम सिर्फ लिया जाए। ठीक है, आइए पढ़ते हैं अब इतनी सी बात को बुक से। Valuation of imported and exported goods, section fourteen. Valuation of imported and exported good can be done through transaction value and tariff value. Tariff value कुछ ही लिमिटेड आइटम पे है, मैंने आपको बताया भी। टैरिफ वैल्यू होता क्या है, गवर्नमेंट खुद ही वैल्यू निर्धारित कर देती है, कहती है ट्रांजैक्शन वैल्यू पे हम टैक्स नहीं लेंगे, जो वैल्यू हमने डिटरमिन किया उस पे टैक्स लेंगे। और वो वैल्यू टैरिफ वैल्यू किन किन आइटम्स के रिस्पेक्ट में गवर्नमेंट ने डिसाइड किया है, crude palm oil, crude palmolein, crude soybean oil, brass scrap, poppy seeds and few more items and all other goods. इन पे क्या लगता है? ट्रांजैक्शन वैल्यू। ठीक है। Valuation of imported goods, imported goods की वैल्यूएशन पहले पढ़ेंगे, बाद में एक्सपोर्टेड गुड्स की वैल्यूएशन पढ़ेंगे। इसमें कई रूल्स हैं, there are rules for valuation of imported good. तो आप कहोगे सर इसमें रूल की आवश्यकता ही क्या है, why do we really require rules? We require rules as because at times people may do certain planning and they may try to reduce the assessable value on paper. बताइए, एक बात बताइए, क्या ऐसा नहीं होगा कि मैं अपनी कस्टम ड्यूटी को रिड्यूस करने का प्रयास करता हूंगा? अगर मैंने कुछ import किया है तो मैं कोशिश करता हूं कि एक कस्टम ड्यूटी मेरी कम हो, मुझे कम कस्टम ड्यूटी पे करनी पड़े, बिल्कुल प्रयास करूंगा। और इस प्रयास के लिए मुझे क्या करना होगा? एसेसेबल वैल्यू को कम दिखाने की कोशिश करनी होगी। तो गवर्नमेंट कह रही है कि अगर मुझे कहीं भी ऐसा एहसास हुआ कि एसेसेबल वैल्यू को कम किया गया है, एसेसेबल वैल्यू जो दिखाई जा रही है वो परफेक्ट नहीं है, उसमें कुछ गड़बड़ी है, तो गवर्नमेंट क्या करेगी? रूल्स के जरिए, गवर्नमेंट ने उसके रूल बना रखे हैं कि उन रूल के जरिए गवर्नमेंट उस एसेसेबल वैल्यू को क्या करेगी? बढ़ा देगी। गवर्नमेंट कहेगी ये तो हम मानेंगे ही नहीं, यहां तो गड़बड़ हो रही है। जैसे हमने जो माल import किया है वो अपने किसी रिलेटिव से import किया है, ठीक है, वो दस लाख रुपए का माल आ रहा है, लेकिन मैंने उससे कहा कि एक काम कर तो आठ लाख रुपए की बिल बना दे, इससे मेरी कस्टम ड्यूटी इंडिया में कम लगेगी। उसने आठ लाख की बिल बना दी, मेरा ही रिलेटिव है।
ठीक है। और मैंने उससे कहा कि एक काम कर, बिल तो आठ लाख रुपए की बना दे, अभी आठ लाख रुपए दे दूंगा और दो लाख रुपए किसी और बहाने से कभी और पेमेंट कर दूंगा, वो माल के रिस्पेक्ट में नहीं करूंगा, किसी और बहाने से कभी और पेमेंट कर दूंगा दो लाख रुपए की। उसने कर दिया, क्योंकि आज तो माल आठ लाख रुपए का है तो कस्टम ड्यूटी आठ लाख रुपए पे लगेगी। और क्या क्या हो सकता है? हो सकता है जो मुझे माल export कर रहा है उसने कहा कि मैं आपको जो माल export कर रहा हूं उसमें मटेरियल तीन लाख रुपए का है, उसमें लेबर लगा हुआ है तीन लाख रुपए का, डिजाइन उसमें लगी हुई है चार लाख रुपए की, और एक लाख रुपए का मेरा प्रॉफिट है, इसलिए मैं माल आपको कितने का दे रहा हूं, ग्यारह लाख रुपए का। ये कौन बोल रहा है? एक्सपोर्टर बोल रहा है। तो भाई मैं अगर ग्यारह लाख रुपए तुम्हें पे करता हूं तो मुझे ग्यारह लाख रुपए पे कस्टम ड्यूटी देनी पड़ जाएगी, भाई माल की वैल्यू तो बढ़ गई। मैंने उसे कहा एक काम कर, डिजाइन कहां से लेते हो, ये चार लाख रुपए की जो डिजाइन का जोड़े हो ये कहां से लेते हो? तो उसने बताया कि एक डिजाइनर है उसकी चार्जेस मुझे पे करने होते हैं चार लाख रुपए। तो मैंने उससे कहा एक काम कर एक्सपोर्टर, तू मुझे बिल बना कितने की, तीन लाख, तीन लाख प्लस एक लाख, सात लाख रुपए की, ठीक है। और ये जो चार लाख रुपए डिजाइनिंग का होता है इसकी पेमेंट मेरी बात कराते हो उस डिजाइनर से, उसकी पेमेंट मैं अलग से चार लाख रुपए कर दूंगा। तो जब तुम्हारा माल सात लाख रुपए का आएगा तो मुझे कस्टम ड्यूटी कितने पे पे करनी पड़ेगी, सात लाख पे, और डिजाइनर को मैं अलग से क्या करूंगा, पेमेंट कर दूंगा चार लाख रुपए की। इससे माल की वैल्यू कम हो जाएगी और कस्टम ड्यूटी कम पे करनी पड़ेगी। तो आप ध्यान दीजिए, गवर्नमेंट जानती है कि क्या क्या लोग प्रैक्टिसेस अपना सकते हैं, वो किस किस तरीके से प्रयास करेंगे एसेसिबल वैल्यू को कम दिखाने की। तो गवर्नमेंट ने उन सभी रास्तों को ट्रैप करने के लिए रूल्स बनाए हैं कि देखिए अगर ऐसा होगा तो हम ऐसा कर देंगे, ऐसा होगा तो हम ऐसा कर देंगे, ताकि गवर्नमेंट को राइट कस्टम ड्यूटी रिसीव हो सके। ठीक है। अब ये ट्रांजैक्शन वैल्यू क्या होता है, थोड़ी सी चर्चा इसकी कर लेते हैं। ट्रांजैक्शन वैल्यू हम कहते हैं सी I F value को। सी I F किसको कहते हैं? सी I F. अभी बताते हैं सी I F क्या होता है। ये रहा हिंदुस्तान। वैसे तो हिंदुस्तान देख के ही मुझे पहचान में आ जाता है, आधा अधूरा भी हिंदुस्तान बनाएंगे तो हम समझ जाते हैं ये हिंदुस्तान है। ये है यू एस ए, ये रहा हमारा इंडिया, ये रहा यू एस का पोर्ट और ये रहा इंडिया का पोर्ट। जहाज के जरिए माल यहां से यहां तक आएगा। ये रहा बीच में पानी, पानी भाई नीले रंग का बनाऊं तो ज्यादा अच्छा लगेगा। ये रहा पानी, ठीक है। और जहाज के जरिए मेरा माल यहां से यू एस से लेके इंडिया तक आना है, ठीक है।
अगर यू एस पोर्ट तक जो पहुंचाने का खर्चा होता है उसको कहा जाता है F O B, F O B value. फिर से बताता हूं, अगर एक्सपोर्टर अपने पोर्ट तक पहुंचा के जो रेट कोट करता है, कहता है कि मैं अपने पोर्ट, देखिए फैक्ट्री उसकी कहां है, यू एस ए में, यहां है, उसने कहा मैं यहां तक माल पहुंचा दूंगा और आपसे लूंगा पांच लाख पंद्रह हजार रुपए, तो पांच लाख पंद्रह हजार रुपए को कहा जाएगा एफ ओ बी वैल्यू। ठीक है, अगर इस माल को यहां से लेके यहां तक लाया जाए तो बीच में कुछ और भी खर्चे लगते हैं। वो लगता है जहाज का किराया, फ्रेट, ये जो जहाज आ रही है उसका भाड़ा लगेगा लगेगा, और लगेगा इंश्योरेंस। अरे पानी से माल आ रहा है, कहीं डूब उब गया तो तो उसका इंश्योरेंस कराया गया है, तो इंश्योरेंस का खर्चा, इंश्योरेंस की जो प्रीमियम पे कर रहे हैं उसका खर्चा लगेगा। तो फ्रेट और इंश्योरेंस दो और खर्चे लगेंगे, माल मेरा पहुंच जाएगा यहां तक। जब माल यहां तक पहुंच जाता है तो सारे खर्चे मिला के बोले जाते हैं उसको सी I F value. आ रही बात समझ में? क्या बोलते हैं उसको? C I F value. C I F का फुल फॉर्म क्या होता है मैं आपको बताऊं। सी I F, सी का मतलब होता है कॉस्ट, आई का मतलब होता है इंश्योरेंस और एफ का मतलब होता है फ्रेट। और ये कैसे निकलता है सी I F? F O B में अगर आप फ्रेट और इंश्योरेंस जोड़ देंगे तो इसे कहा जाएगा सी I F. F O B को ही बच्चों बोलते हैं कॉस्ट। ये जो सी I F होता है, क्यों सी I F बोलते हैं? सी का मतलब एफ ओ बी है, एफ का मतलब फ्रेट है, और बीच में ये जो आई है इसका मतलब इंश्योरेंस है। दिख रहा है सब प्रॉपरली? क्लियर है इतनी बात? अच्छा, एफ ओ बी का फुल फॉर्म क्या होता है आपको बता दें, free on board. Free on board का मतलब ये है बेसिकली कि बोट तक पहुंचाने का, बोर्ड, बोर्ड मतलब बेसिकली सी पोर्ट पे, सी पोर्ट पे पहुंचाने तक का, ठीक है। इनफैक्ट बोर्ड का मतलब तो ये है कि शिप में डाल देने तक का, शिप में डाल देने तक का जो खर्चा है अपने पोर्ट पे उसको हम बोलते हैं फ्री ऑन बोर्ड। मतलब बोर्ड तक पहुंचा देंगे, शिप में माल डाल देंगे, वहां तक का खर्चा इसमें इंक्लूडेड है। फ्री कुछ नहीं है। फ्री ऑन बोर्ड का मतलब यह है कि एवरी चार्जेस, ठीक है, अपन एक्सपोर्टर अपने सी पोर्ट पे जो शिप लगी हुई है उस पर डलवा देगा, वहां तक का पूरा खर्चा उसने इंक्लूड कर लिया है, ये इसका मतलब होता है। और एफ ओ बी में दो खर्चे और जोड़ दिए जाते हैं तो वो बन जाता है सी I F, और सी I F को ही एसेसेबल वैल्यू कहते हैं। This C I F is assessable value, C I F is equal to assessable value.
ठीक है। और ये एसेसेबल वैल्यू कौन सी वाली एसेसेबल वैल्यू, ये ट्रांजैक्शन वैल्यू है, इसी पे फिर कस्टम ड्यूटी लगाई जाएगी। Rule one, custom valuation determination of value of imported goods rules two thousand seven. Rule one में तो बस ये लिखा हुआ है रूल का नाम क्या है, तो रूल वन कुछ है ही नहीं वैल्यूएशन का रूल। रूल टू क्या है? रूल टू में डेफिनेशन दी गई है, various terms defined like relative कौन होता है, क्योंकि बेसिकली इस रूल में आगे चल के ये सब बताया गया है ना कि अगर रिलेटिव के साथ आपने ट्रांजेक्शन किया है और वो इन्फ्लुएंस्ड है प्राइस तो हम मानेंगे नहीं, ठीक है, रिलेटिव के साथ के ट्रांजेक्शन नहीं माने जाएंगे उसकी जो एक्चुअल प्राइस है। फिर हम कुछ वैल्यूएशन रूल लगा के उसकी वैल्यू निकालेंगे, क्योंकि रिलेटिव के साथ ट्रांजेक्शन किए हो तो निश्चित है कुछ गड़बड़ भी आप कर सकते हो, एसेसेबल वैल्यू को कम दिखाने का प्रयास किया जा सकता है। ट्रांजेक्शन वैल्यू, ट्रांजेक्शन वैल्यू आपको पता ही है, ट्रांजेक्शन वैल्यू जिस वैल्यू पे ट्रांजेक्शन होता है, ठीक है। कंप्यूटेड वैल्यू, बहुत सारे केसेस में ट्रांजेक्शन वैल्यू को माना ही नहीं जाता है, ठीक है, क्यों? क्योंकि ट्रांजेक्शन वैल्यू जेन्युइन नहीं लग रही है, तो कंप्यूट किया जाता है वैल्यू, इसे कहा जाता है कंप्यूटेड वैल्यू। फिर डिडक्टिव वैल्यू क्या है? अब कभी कभी वैल्यू डिड्यूस कराई जाती है। डिड्यूस क्यों कराई जाती है अब मैं बताता हूं आपको। मैं माल import कर रहा हूं पांच लाख रुपए में, मैं माल import कर रहा हूं पांच लाख रुपए में, और हिंदुस्तान में बाकी सभी लोग उस माल को import कर रहे हैं दस लाख रुपए में। तो कस्टम ऑफिसर कह रहा है राज अग्रवाल जी आप ही बड़े यूनिक आदमी है क्या, अकेले पांच लाख रुपए का import कर रहे हैं और पूरे हिंदुस्तान में बाकी सब लोग import करते हैं दस लाख रुपए में वो माल, कुछ गड़बड़ लग रहा है आपके केस में, हम आपकी वैल्यू अब डिड्यूस करेंगे, निकालेंगे, that is called deductive value. अच्छा, अब जब भी कुछ गड़बड़ी होती है तो वैल्यू निकालने के लिए सहारा लिया जाता है सिमिलर गुड्स का और आइडेंटिकल गुड्स का, ठीक है। पहले तो सहारा लेते हैं आइडेंटिकल गुड्स का, अगर आइडेंटिकल गुड्स से बात नहीं बनती है तो सिमिलर गुड्स पे जाती है। आइडेंटिकल गुड्स क्या होता है? अब जैसे मान लीजिए हीरो की एक दो बाइक का नाम लीजिए, एक हीरो की बाइक आती है स्प्लेंडर, एक पैशन है। अब स्प्लेंडर का import हो रहा है, ठीक है, एग्जाम्पल से समझिएगा बात, ये तो हिंदुस्तान में बन रही है, import की आवश्यकता नहीं है, एग्जाम्पल बस फोकस करने की कोशिश कीजिएगा कि ये आइडेंटिकल गुड्स कहलाएंगे, ठीक है। सिमिलर गुड्स क्या होते हैं आपको लगे हाथ बता दें, जैसे कि बाइक, एक बाइक की दूसरे बाइक से अगर कंपैरिजन की जाए तो वो बेसिकली आइडेंटिकल गुड्स हो गए, दो बाइक एक आइडेंटिकल गुड्स है, लेकिन एक बाइक है, अब भाई बाइक का import दूसरा कोई हो ही नहीं रहा है, तो स्कूटी से भी कंपेयर किया जा सकता है, तो ये कहलाएंगे सिमिलर गुड्स, बाइक और स्कूटी सिमिलर गुड्स हैं।
लेकिन दो बाइक आपस में क्या है, आइडेंटिकल गुड्स हैं। I hope सबको आइडेंटिकल और सिमिलर में अंतर समझ में आ गया होगा। आइडेंटिकल मतलब exactly same, almost same, and similar का मतलब approximately same. Similar means approximately same, identical means almost same. ठीक है, तो इन सबको डिफाइन किया गया है क्योंकि इनकी मदद से ही वैल्यूएशन वगैरह की जाती है, जहां पे भी वैल्यू, ट्रांजैक्शन वैल्यू गड़बड़ समझ में आती है। रूल थ्री क्या है? Transaction value of import good read with rule ten. कहता है ट्रांजैक्शन वैल्यू, अब रूल थ्री से ही समझ लीजिए वैल्यूएशन के रूल शुरू होते हैं। रूल थ्री कहता है ट्रांजैक्शन वैल्यू को वैल्यू माना जाएगा। This method is applicable only when the importer satisfies the following condition. ये चार कंडीशन सेटिस्फाई करोगे तो ट्रांजैक्शन वैल्यू मान ली जाएगी। पहली condition, seller should not have any control on the imported goods. ये जो विदेश से माल भेजा है हिंदुस्तान में, यहां से माल गया आया है यहां पे, माल जब उस इंडिया में आ गया उसके बाद भी ये यू एस वाला पूछता रहता है, अच्छा उस माल का क्या किए तुम, उस माल का फर्दर प्रोसेसिंग हो गया कि नहीं। पता है इसका मतलब क्या है? ये आज भी क्वेश्चन कर रहा है, अरे तुम तुमसे क्या मतलब है, हम पैसा देके माल खरीद लिए तो हमसे क्यों पूछोगे हम उसका क्या कर रहे हैं। ये कोट मैंने पैसे देके जिस दुकानदार से खरीद लिया है, क्या वो मुझसे पूछ सकता है तुमने इसको पहना कि नहीं, पहनने के बाद इसका ड्राई क्लीन कराया कि नहीं? अरे तुम कौन होते हो पूछने वाले, मैंने पैसे दिए और खरीद लिए। अगर वो आज भी पूछ रहा है तो इसका मतलब है कुछ कंट्रोल है उसका इस ब्लेजर पे, कोट पे। हो सकता है ये एक दस हजार रुपए का माल था लेकिन मैंने उसको सिर्फ चार ही हजार रुपए दिए हैं, तो आज भी उसको चिंता पड़ी है इस कोट की, तो मुझसे पूछ रहा है अच्छा जो चार हजार रुपए दे के कोट ले गए तो उसका क्या किए, पहनना शुरू किए कि नहीं। क्यों? निश्चित है वो तभी ये बात पूछ सकता है जब प्राइस में कुछ गड़बड़ हो, मैंने उसे प्राइस अभी पूरी नहीं दी है। तो देखिए ये क्या कह रहा है, seller should not have any control on the imported goods. Seller का कोई मतलब नहीं होना चाहिए imported goods से। अगर, क्योंकि गवर्नमेंट क्या सोच रही है, गवर्नमेंट कह रही है सेलर आज भी imported goods के बारे में पूछ रहा है, इसका मतलब है कि कोई ना कोई इंफ्लुएंस है सेलर का, और कोई इंफ्लुएंस है सेलर का तो इसका मतलब है कि जो प्राइस दिखाई गई है वो गड़बड़ है। आई बात समझ में? इसीलिए गवर्नमेंट क्या कह रही है, कह रही है ट्रांजेक्शन वैल्यू मानेंगे। कब मानेंगे? जब सेलर एक भी बात नहीं करेगा, माल दे दिया तो उससे कोई मतलब नहीं होना चाहिए, ट्रांजेक्शन वैल्यू मानेंगे। दूसरी बात, the sale price should be the sole consideration. जो हमने पेमेंट की है सिर्फ वही कंसिडरेशन है। हमने उसको पेमेंट दी दस लाख रुपए की और उसके लिए काम भी किया है, कुछ काम किया, उसकी कोई मदद की है, ठीक है, इनडायरेक्ट तरीके से कुछ उसको सर्विसेज दे दी है, तो गवर्नमेंट कह रही है फिर वो प्राइस import की सही नहीं है। ऐसा भी तो हो सकता है कि मैंने क्या किया, एक माल import किया जिसकी वैल्यू थी बीस लाख रुपए, लेकिन सिंस मैंने उसको कोई सर्विस दी है इसलिए उसने मुझसे सिर्फ बारह लाख रुपए लिए। तो गवर्नमेंट कह रही है बार जो पेमेंट कर रहा है वो सोल कंसिडरेशन होना चाहिए, तुमने उसके लिए और कुछ भी नहीं किया है, ये बात का ध्यान रखना होगा। The sale proceeds should not be shared with the exporter by the importer after sale. क्या मतलब है? देखिए, विदेश से एक माल आया हिंदुस्तान में, यू एस से माल आ रहा है इंडिया में, कितने में? दस लाख रुपए में। और फिर ये क्या कहता है, ये एक्सपोर्टर क्या कहता है, कहता है जब तुम इस माल को बेच लोगे ना तो फिर बेचने का भी बीस परसेंट मुझे देना। तो ये माल फिर इंडिया में इसने बेचा पंद्रह लाख रुपए का, तो पंद्रह लाख रुपए का बीस परसेंट कितना होता है? तीन लाख रुपया। तीन लाख रुपया इसको वापस से फिर दे दिया। तो गवर्नमेंट कह रही है कि अगर बाद में पैसा जाएगा, ऐसा कुछ भी सिस्टम है कि सेल होगा तो फिर पैसा जाएगा, तो इसका मतलब ये ट्रांजैक्शन वैल्यू गलत है, मूर्ख बना रहे हो तुम। इसका मतलब तो ये हुआ कि जो माल आया था वो तेरह लाख रुपए का था, दस लाख रुपया पहले दिलवा दिए और फिर तीन लाख रुपया बाद में ले रहे हो। ये तो कस्टम ड्यूटी बचाने का ना चक्कर हो गया कि अभी माल दस लाख रुपए में ले लो, बेचोगे तो फिर पेमेंट कर देना, उसका प्रोसीड, सेल प्रोसीड का बीस परसेंट दे देना। ये तो मूर्ख बनाने वाला काम है। किसको? गवर्नमेंट को, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को। एसेसेबल वैल्यू को कम करने का प्रयास किया गया है, ट्रांजैक्शन वैल्यू कम दिखाई जा रही है। गवर्नमेंट के लिए ऐसे थोड़ी ना मानेंगे, अगर तुम बाद में कुछ पैसे दोगे तो ये हम वैल्यू मानेंगे ही नहीं। तो सेलर का कोई कंट्रोल नहीं होना चाहिए, जो पेमेंट कर रहे हो वो सोल कंसिडरेशन होनी चाहिए। सेल के बाद आफ्टर सेल इंपोर्टर कुछ भी पेमेंट एक्सपोर्टर को नहीं करेगा। Buyer and seller should not be related, उनमें आपस में कोई संबंध नहीं होना चाहिए। कोई भी संबंध है तो ट्रांजैक्शन वैल्यू नहीं माना जाएगा, they must not be related, right. तो चलिए याद रखेंगे ट्रांजैक्शन वैल्यू कब माना जाता है, चार कंडीशन सेटिस्फाई करोगे तब ट्रांजैक्शन वैल्यू माना जाएगा। नंबर वन, import एक्सपोर्टर माल देने के बाद कोई भी कंट्रोल इंफ्लुएंस नहीं करेगा उस माल पे। जो पेमेंट एक्सपोर्टर का इंपोर्टर कर रहा है वो सोल कंसिडरेशन होना चाहिए, ठीक है। फिर उसके बाद आफ्टर सेल इंपोर्टर कोई भी पेमेंट एक्सपोर्टर को नहीं करेगा। और लास्ट बात, बायर और सेलर रिलेटेड नहीं होने चाहिए, ठीक है, इतनी बात। तो ऐसे में ट्रांजैक्शन वैल्यू कंसीडर कर ली जाएगी और ट्रांजैक्शन वैल्यू के बेसिस पे ही क्या होता है, फिर वो वैल्यू को अगर कंसीडर कर ली जाती है तो उसी से हम सी I F वगैरह निकाल लेते हैं और सी I F ही हमारी क्या होती है, एसेसेबल वैल्यू। अब देखिए, मैं अब आपको कुछ बताने जा रहा हूं, ध्यान से सुनिएगा।
देखिए एफ ओ बी का मतलब क्या होता है, एफ ओ बी का मतलब क्या होता है, जैसे हटाता हूं एक सेकंड, समझिए, ये एक्सपोर्टिंग कंट्री है, ठीक है, फैक्ट्री यहां पे है, ये फैक्ट्री है, ठीक है, ये रहा पोर्ट, सी पोर्ट यहां पे, ये रहा इंडिया, ठीक है, इंडिया का सी पोर्ट ये रहा। फैक्ट्री के गेट पर एक्सपोर्टर जितने का माल देने को तैयार होता है उसे कहा जाता है एक्स फैक्ट्री प्राइस। उसे क्या बोलते हैं? Ex factory price. मतलब हम फैक्ट्री के गेट पे इस प्राइस पे माल देने को तैयार हैं, लेकिन फैक्ट्री के गेट से यहां से यहां तक लाने में कुछ खर्चे लगते होंगे बच्चों, और यहां तक का सिर्फ खर्चा ही नहीं है, सी पोर्ट पे जहाज में माल चढ़ा भी देना है, तो क्या क्या खर्चे लगते होंगे? अरे भाई साहब, फैक्ट्री से लेके अगर सी पोर्ट तक माल आया है तो खर्चे लगे हैं। कौन से लगे हैं खर्चे? कौन से खर्चे लगे हैं? भाड़ा लगा। क्या इतनी दूरी का भी इंश्योरेंस कराया गया है? हो सकता है कराया गया हो, हो सकता है कराया गया हो, फ्रेट तो लगा ही होगा, इंश्योरेंस भी हो सकता है लगा है, लगा है तो वो भी जोड़ो। उसके बाद वहां पे माल लाके जहाज में चढ़ाया गया होगा तो लोडिंग का खर्चा लगा होगा जहाज का। हाँ, इतने खर्चे अगर एक्स फैक्ट्री प्राइस में और जोड़ दिए जाएं तो उसे कहा जाता है एफ ओ बी। अब आप बताएंगे बच्चों एफ ओ बी कैसे बनता है? एक्स फैक्ट्री प्राइस में भाड़ा जोड़िए, इंश्योरेंस जोड़िए, जहाज में माल चढ़ाने का खर्चा जोड़िए, तो वो हो गया एफ ओ बी। अब एफ ओ बी में कुछ खर्चे और जोड़िए, क्या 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 खर्चे और जोड़िए, कुछ खर्चे और जोड़ेंगे तब जाके ये क्या बनेगा, सी I F. क्या क्या जोड़ें? फ्रेट जोड़िए, अब यहां से यहां तक लाने का भाड़ा, ठीक है, और इंश्योरेंस जोड़िए, ठीक है। अच्छा, अब एफ ओ बी प्राइस कौन सी लेनी है, अब ये बात होती है। मतलब एफ ओ बी में अगर दो खर्चे और जोड़ दिए जाए तो वो सी I F बन जाता है। लेकिन गवर्नमेंट अब कहती है कहती है एक्स फैक्ट्री प्राइस में कुछ चीजें जोड़ी जाती हैं तो वो क्या बन जाता है, एफ ओ बी। लेकिन कभी कभी ये एफ ओ बी जेन्युइन नहीं होती, प्लानिंग की गई है। प्लानिंग कैसे की गई है? प्लानिंग इस तरीके से की गई है, बिल को कम का दिखाया गया है। कैसे कम का दिखाया गया है मैं आपको बताता हूं।
देखिए ये जो एक्सपोर्टिंग कंट्री है ना, इसका यहां पे एक्सपोर्टर है, उसका एक एजेंट इंडिया में ऑपरेट कर रहा है, ठीक है। मैं इंपोर्टर हूं, हिंदुस्तान में हूं, ध्यान से सुनिए, मैं इंपोर्टर हूं, हिंदुस्तान में हूं। जो एक्सपोर्टर है उसका एक एजेंट हिंदुस्तान में काम करता है। वो मेरे पास आया, मुझे कुछ माल दिखाया, कहा कि ये सामान है, मैं विदेश से आपको दिलवा सकता हूं राज अग्रवाल जी। मैंने कहा अच्छा, किस भाव में दिलाओगे? उसने कहा पांच लाख रुपए में ये माल आपको दिलवा दूंगा। मैंने कहा यार ये तो बड़ा अच्छा माल है, दिलवा दो मुझे पांच लाख रुपए में। उसने कहा कि ठीक है, आप पांच लाख रुपए की पेमेंट करने को तैयार हो तो मैं आपको माल दिलवा देता हूं। मैंने कहा बिल्कुल दिलवा दो ये माल। और वो जो एजेंट काम करता है ना, उसको पता है क्या होता है, दस परसेंट कमीशन मिलता है। मतलब मैं जो भी पेमेंट पांच लाख रुपए की मैं पेमेंट करूंगा जैसे ही एक्सपोर्टर को, तो एक्सपोर्टर उसको कितना दे देगा, पचास हजार रुपया, ठीक है। तो अब वो एक एजेंट क्या करता है, मेरी फोन पे बात कराता है एक्सपोर्टर से। एक्सपोर्टर कहता है मैं माल निकाल रहा हूं यहां पे, पांच लाख रुपए की आपको पेमेंट करनी है। मैं कहता हूं डन है एकदम। फिर धीरे से एक्सपोर्टर बोलता है, कहता है राज अग्रवाल जी पांच लाख रुपए तो आप देने को तैयार ही हो। मैं कहता हूं हाँ बिल्कुल तैयार हूं। कहता है थोड़ी सी आपकी कस्टम ड्यूटी बचवा दूं तो आपको अच्छा लगेगा। हम कहते हैं हाँ हाँ मजा आ जाएगा भाई, कस्टम ड्यूटी बच जाए तो और थोड़ी। तो कहता है मैं एक काम करता हूं, आपको पांच लाख रुपए देने, लेकिन आपकी कस्टम ड्यूटी मैं साढ़े चार लाख पे लगवा दूंगा। मतलब टैक्सेस पांच पे नहीं देना पड़ेगा, मुझे पेमेंट आप पांच ही करोगे लेकिन टैक्स आपका साढ़े चार पे लगेगा। एक जुगाड़ है मेरे पास। मैं कहता हूं बड़ी सुंदर बात है, जल्दी बताओ। कहता है मुझे पेमेंट पांच की मत करना, मुझे पेमेंट साढ़े चार लाख रुपए की करो, अब पचास हजार रुपए मेरा जो एजेंट तुमको मिलवाया है उसको दे दो सीधे, तो मैं यहां से बिल बना के भेजूंगा साढ़े चार लाख की, तो तुम्हारा ट्रांजेक्शन वैल्यू कितना हो जाएगा साढ़े चार लाख के हिसाब से, और तुम्हें टैक्स कितने पे देना पड़ेगा, साढ़े चार लाख पे। मैं कहता हूं बड़ी सुंदर बात भाई, मुझे तो पांच देने हैं, चाहे मैं सीधे एक्सपोर्टर को पांच दे दूं या फिर वो कहे कि एक्सपोर्टर कहे मुझे पांच लाख रुपया गंगा जी में डाल दे तो मैं गंगा जी में डाल दूं, मुझे तो पांच लाख देने हैं ना, मुझे क्या फर्क पड़ता है वो कहां डालने को कह रहा है पांच लाख। उसने कहा साढ़े चार लाख मेरे खाते में डाल दे, मैंने डाल दिया। कहता है पचास हजार रुपए एजेंट को पकड़ा दे, मैंने पकड़ा दिया, भाई पांच मुझे देने चाहे जैसे ले लो। लेकिन ऐसा करने से मुझे फायदा हुआ, उसने बिल बनाई साढ़े चार लाख रुपए के हिसाब से और मुझे कस्टम ड्यूटी पे करना पड़ा साढ़े चार लाख पे। आ रही है बात समझ में? तो अब गवर्नमेंट कह रही है, गवर्नमेंट कह रही है अगर तुम सेलर के किसी एजेंट को हिंदुस्तान में यहां पे पेमेंट करते हो तो वो तुम्हारी लायबिलिटी थोड़ी ना थी, अरे सेलर का एजेंट था, सेलर को पे करना था। अगर राज अग्रवाल तुमने सेलर के एजेंट को पैसा दिया है तो इसका मतलब है तुमने सेलर को पैसा दिया है और मैं तुम्हारी एफ ओ बी प्राइस बढ़ा दूंगा।
आई बात समझ में? तो गवर्नमेंट मेरी एफओबी प्राइस बढ़ा देगी। गवर्नमेंट इस एफओबी में कुछ और चीजें जोड़ेगी, जो जो हम चालाकी करेंगे वो सब जोड़ेगी और बोलेगी कि this is F O B as per customs. ओहो, आई बात समझ में? ये तो एफओबी कौन बोल रहा था? एक्सपोर्टर इंपोर्टर बोल रहे थे। गवर्नमेंट कही बहुत हो गया नाटक, ये है F O B as per customs. आई बात समझ में? देखिए और भी कुछ चालाकियां होती हैं, मैं आपको बताता हूं, मैं बताऊंगा नहीं, मैं आपसे ही पूछूंगा तो आपको समझ में आएगा। एक बात बताऊं, मैं विदेश से दस लाख रुपए का माल मंगा रहा हूं, ठीक है, ये दस लाख रुपए गुड्स का है, ठीक है, और मैंने इसकी पैकिंग कराई, वो लोग पैकिंग का भी दस हजार रुपया लिए हैं। माल दस लाख दस हजार रुपए की मुझे पेमेंट करनी है। बात समझ में आई? मैं विदेश से दस लाख रुपए का माल मंगवाया हूं और दस हजार रुपए वो लोग पैकिंग का चार्ज कर लिए हैं, तो टोटल वैल्यू हो रही है दस लाख दस हजार रुपया। मुझे कस्टम ड्यूटी कितने पे पे करनी चाहिए? ये है आइटम ए, गुड्स का नाम, और आइटम ए की जो कस्टम ड्यूटी है बी सी डी जो है वो तीस परसेंट है। मुझे तीस परसेंट किसका देना चाहिए, दस लाख रुपए का या दस लाख दस हजार रुपए का? क्या लगता है आपको? चलिए कोई बात नहीं, मैं मदद करता हूं आपकी। एट टाइम्स लोगों को लगता है कि भाई आइटम ए की कस्टम ड्यूटी तीस परसेंट, तो आइटम ए की जो वैल्यू है दस लाख रुपए उसी पे देना चाहिए, पैकिंग वैकिंग पे तो गवर्नमेंट को कस्टम ड्यूटी नहीं लेना चाहिए। जैसे ही गवर्नमेंट बोलेगी कि मैं पैकिंग पे कस्टम ड्यूटी नहीं लूंगी, पता है हिंदू क्या करेंगे लोग? अगर मैं होता यहां पे, गवर्नमेंट कहती पैकिंग पे कस्टम ड्यूटी नहीं लगेगी, बस माल कितने का है दस लाख, दस लाख रुपए पे टैक्स लेंगे तीस परसेंट का तीन लाख रुपया। तो हम एक्सपोर्टर को कहते हैं, मेरे जैसे लोग भी तो हिंदुस्तान में हैं, हम एक्सपोर्टर को कहते हैं एक काम कर, बिल बनाओ, गुड्स का दस हजार रुपया, कौन माल का दस हजार रुपया ले रहे हैं, पैकिंग का दस लाख रुपए ले रहे हैं। अरे बोलो ना, कौन मना करता है दस लाख रुपए पैकिंग का ले रहे हैं और हम देने को तैयार हैं। हो गया टोटल वैल्यू कितना, दस लाख दस हजार रुपया। पेमेंट हम उसको करेंगे दस लाख दस हजार। सरकार क्या कहती है, गुड्स पे टैक्स लेंगे तो दस हजार का तीस परसेंट कितना हुआ, तीन हजार रुपया टैक्स दे देंगे। जहां तीन लाख रुपए का टैक्स लगना चाहिए था वो तीन हजार रुपए के टैक्स में काम हो गया। गवर्नमेंट ऐसा नहीं कर सकती, गवर्नमेंट को मालूम है कि लोग बहुत होशियार हैं। अगर गवर्नमेंट कहेगी पैकिंग पे कस्टम ड्यूटी नहीं लगेगी तो विदेश से सारी बिल बन बन के हिंदुस्तान में पता है कैसी आएगी, पैकिंग के खर्चे की। माल है दो रुपया का, पैकिंग लग रही है उसमें बीस लाख रुपए की।
ये हो जाएगा। तो गवर्नमेंट कह रही है ये सबसे मतलब नहीं है, टोटल वैल्यू माल का दस लाख दस हजार रुपया है, इस पे कस्टम ड्यूटी लगेगी। तो कभी कभी क्या होता है कि एक्सपोर्टर बोलता है कि मेरी एफ ओ बी जो है वो उसमें पैकिंग वो इंक्लूड नहीं किया रहता, तो वो इंक्लूड कर देंगे। तो जो भी चीजें गड़बड़ की गई हैं, जो भी चालाकियां की गई हैं, वो चालाकियां यहां पे ऐड होंगी। इसको आप हम चाहें तो लिख सकते हैं यहां पे चालाकियां, ये चालाकियां ऐड हो रही हैं, ठीक है। तो जिस जिस तरीके से एफ ओ बी को रिड्यूस करने को कोशिश की गई है वो सब कुछ करके उसको बढ़ा दिया जाएगा। तो I am repeating again, factory के गेट पे जो खर्चा लगता है, फैक्ट्री के गेट तक जिस प्राइस पे एक्सपोर्टर देने को तैयार है, उस पे पोर्ट तक का भाड़ा, पोर्ट तक का इंश्योरेंस और जहाज में माल चढ़ाने का खर्चा, ये जोड़ दिया जाए तो एफ ओ बी होता है, F O B as per exporter. उसके बाद इसमें कुछ ऐसी चीजों को ऐड किया जाता है जो इससे जनरली एक्सपोर्टर इंपोर्टर मिलके प्राइस को रिड्यूस करने की कोशिश कर रहे थे, उसे ऐड करके F O B as per customs निकाल लिया जाता है। फिर इसमें फ्रेट और इंश्योरेंस जोड़ा जाता है, तो ये कहलाता है सी I F, और इसी सी I F को कहते हैं एसेसेबल वैल्यू। याद रहेगा आपको, ये है पूरी कहानी, right. Can I move to book now? चलिए आइए बुक पे। आपको लेना है सबसे पहले ex factory price, value of material, उस माल की एक्स फैक्ट्री प्राइस, मतलब एक्सपोर्टर फैक्ट्री के गेट पे किस रेट पे माल देने को तैयार है, वो हो गया। उसके बाद उसमें freight, insurance up to port, port of which country, exporting country और इंपोर्टिंग कंट्री, यू एस ए के पोर्ट तक या हिंदुस्तान के पोर्ट तक, यू एस ए के पोर्ट तक, up to the port of shipment in the exporting country, उसको जोड़ दीजिए। अच्छा, फिर जहाज में माल चढ़ाने का खर्चा, लोडिंग ऑन the ship, ये जोड़ दीजिए, तो ये कहलाएगा एफ ओ बी। अब एफ ओ बी में कुछ चालाकियां जिससे आप प्राइस को रिड्यूस करने की कोशिश किए थे वो जोड़ दिए जाएंगे। If not included in above, अगर ये सब इंक्लूडेड नहीं है तो ऐड किए जाएंगे, नहीं तो नहीं। ये इतनी सारी चीजें इसको और ऐड किया जाएगा अगर इंक्लूडेड नहीं है तो। जैसे commission brokerage except buying commission, repeat करता हूं मैं, कमीशन ब्रोकरेज, कौन से कमीशन ब्रोकरेज को ऐड किया जाएगा अगर हम सेलर के एजेंट को पे कर रहे हैं, क्योंकि सेलर के एजेंट को पेमेंट किसको करना चाहिए था, सेलर को करना चाहिए था। हमने अगर सेलर के एजेंट को पेमेंट किया, इसका मतलब है मैंने सेलर को ही पेमेंट किया, तो transaction value need to be increased. लेकिन ऐसा भी कभी कभी होता है एजेंट जो है वो सेलर का नहीं है, वो मेरा एजेंट है। वो मुझे माल दिलाता है, मुझसे कमीशन लेता है, वो मुझसे माल दिलाने का कमीशन लेता है। वो कहता है ठीक है आपको क्या माल चाहिए, मैं बोलता हूं ये माल चाहिए। तब वो विदेश में एक्सप्लोर करता है कि कौन ये माल देता है, सबसे कोटेशन मंगाता है, बेस्ट रेट लेता है और फिर वो मुझे माल दिलाता है और मुझसे कमीशन लेता है। ठीक है, वो किसी पर्टिकुलर एक्सपोर्टर के लिए काम नहीं कर रहा है, वो मेरे लिए काम करता है। मैं उसको जब माल बताता हूं तो वो पचहत्तर जगह से विदेशों में कोटेशन लेता है, राइट क्वालिटी, राइट रेट वगैरह ये सब डिसाइड करने के बाद वो मुझे फिर माल दिलाता है और मैं उसे दस परसेंट कमीशन देता हूं। अब ध्यान से समझिएगा, इस केस में अगर बिल वो बनाता है एक्सपोर्टर दस लाख रुपए की, तो दस लाख रुपए मैं उसे देता हूं और एक लाख रुपए अपने बाइंग एजेंट को अलग से देता हूं। वो बाइंग एजेंट है, वो मुझे माल खरीदवाने में मदद करता है, तो उसे मैं अलग से पेमेंट करता हूं। सेलिंग एजेंट या सेलिंग कमीशन का मतलब क्या होता है, वो सेलर का एजेंट था, उसको कमीशन मैं क्यों दूंगा, उसको तो सेलर देगा ना। तो अगर मैंने उसको पेमेंट दिया तो निश्चित है सेलर में से पेमेंट काटा होगा, तभी तो दिया है। तो एक्सेप्ट बाइंग कमीशन यानी सेलिंग कमीशन को ऐड करना है, बाइंग कमीशन को ऐड नहीं करना है। बाइंग कमीशन तो एक्स्ट्रा खर्चा है मेरा। जब हम सेलर के एजेंट को पेमेंट करते हैं तो that need to be added. Packing cost, अगर पैकिंग कॉस्ट नहीं ऐड हुई है तो ऐड करना पड़ेगा भाई, लेकिन हाँ, except the cost of durable and returnable packing. अगर ड्यूरेबल एंड रिटर्नेबल पैकिंग है, मतलब अगर पैकिंग वापस चली जाएगी जिसका पैसा मुझे वापस मिल जाएगा, तो वो ऐड होना भी नहीं चाहिए, स्वाभाविक सी बात है। जैसे मेरे पास एक्सपोर्टर ने माल भेजा पचास हजार रुपए का, उस पर पांच हजार रुपए पैकिंग का लगाया, ठीक है, पचपन हजार रुपए की टोटल बिल थी। अगर मैं ये पैकिंग वापस कर देता हूं तो मुझे पांच हजार रुपए लेस कर दिए जाते हैं, मुझे पांच हजार रुपए बस पैक होके माल आएगा, जिस कार्टून में पैक होके आएगा वो कार्टून वापस भेज देंगे, और भेज देंगे तो मुझे पांच हजार रुपए कम देने होंगे, यानी कि वापस से पचास हजार रुपए ही देने होंगे। तो अगर ऐसी कहानी है तो ट्रांजेक्शन वैल्यू पचास हजार ही माना जाएगा, फिर क्यों पचपन हजार माना जाएगा, माल तो पचास हजार का ही है ना। हाँ, अगर माल ये पचास हजार पे पांच हजार की पैकिंग लग के आया पचपन हजार रुपए, और पैकिंग से कोई मतलब नहीं है, अब वापस वापस नहीं होगा, पचपन हजार ही मुझे देने हैं, तो पचपन हजार रुपए ट्रांजेक्शन वैल्यू। लेकिन अगर मैं पैकिंग वापस कर देता हूं और पचास हजार ही मुझे देने हैं तो पचास हजार ट्रांजेक्शन वैल्यू। यही बात है यहाँ पे। तो पैकिंग कॉस्ट जोड़ी जाएगी, लेकिन अगर ड्यूरेबल और रिटर्नेबल पैकिंग है तो नहीं जोड़ा जाएगा, वापस कर देंगे पैसा कम हो जाएगा तो नहीं जोड़ा जाएगा। Cost of engineering development plan sketches undertaken outside India, ये क्या मतलब है?
याद है आपको एक एग्जांपल ले रहा था जिसमें मैं कह रहा था कि वो बोलता है मुझे कि डिजाइन का मैं चार लाख रुपए जोड़ रहा हूं, तो मैंने उससे कहा कि डिजाइनर से मुझे डायरेक्ट मिलवा दे, जिससे तू टेक्नोलॉजी लेता है उससे मुझे डायरेक्ट मिलवा दे, इस डिजाइनिंग का टेक्नोलॉजी का पैसा मैं डायरेक्टली उसे पे कर दूंगा और तू उतना लेस करके बिल बना देना, तो इससे ट्रांजेक्शन वैल्यू कम हो जाएगी और कस्टम ड्यूटी कम लगेगी। तो क्या कह रहा है कि डिजाइनिंग का और इंजीनियरिंग का डेवलपमेंट चार्जेस अगर ये सब हिंदुस्तान के बाहर पे किया गया है उस माल के रिस्पेक्ट में जो माल आप import कर रहे हैं, तो वो एसेसेबल वैल्यू में जोड़ा जाएगा, वो हम जोड़ेंगे। Royalty and licence fee, royalty and licence fee का मतलब क्या है कि अगर माल हम import कर रहे हैं उसके बाद सेल का दस परसेंट वो और लेगा, तो भैया सेल का दस परसेंट और लोगे, इसका मतलब ये है कि वो भी जोड़ के फिर एसेसेबल वैल्यू निकाली जाएगी। जैसे दस लाख रुपए में मैंने माल import कर लिया, फिर जब हम पंद्रह लाख रुपए में उसको बेचेंगे ना तो दस परसेंट पंद्रह लाख का डेढ़ लाख रुपए और देंगे एक्सपोर्टर को। अरे तो भैया जो माल आया था ना वो साढ़े ग्यारह लाख रुपए का था, इसका मतलब। तो अगर मुझे कोई रॉयल्टी लाइसेंस फी वगैरह बाद में देनी है तो वो भी ऐड की जाएगी। Value of subsequent resale if payable to foreign supplier, जैसे वही बात होगी फिर से वही बात कि अगर री जब हम सेल कर रहे हैं फिर उसमें से कुछ पैसे देंगे तो वो ऐड किया जाएगा। Value of material supplied by the buyer free of cost, इसका क्या मतलब है? सप्लायर ने मुझे ग्यारह लाख रुपए में एक्सपोर्टर ने मुझे माल देने को कहा, जिसमें से कहा कि मैं तीन लाख का मटेरियल लगाऊंगा, तीन लाख का लेबर, चार लाख की डिजाइन, एक लाख का प्रॉफिट है, ग्यारह लाख रुपए में माल आपको दूंगा। मैंने कहा ये मटेरियल तीन लाख रुपए का मैं तुझे भेज दे रहा हूं, अब तू मुझे कितने का बिल बनाएगा? तो कहा कि ग्यारह लाख में से तीन लाख रुपए कम कर देते हैं, आपको आठ लाख रुपए की बिल बना देंगे। गवर्नमेंट कह रही है बिल भले आठ लाख रुपए की बनेगी, एफ ओ बी हम ग्यारह लाख रुपए के हिसाब से ही मानेंगे। तो तीन लाख रुपए का तुमने मटेरियल उसको दिया है, ठीक है, फ्री ऑफ कॉस्ट, वो भी हम जोड़ेंगे, क्योंकि जो माल आ रहा है उसमें वो मटेरियल यूज हुआ है जिसको आपने सप्लाई किया था, ठीक है। क्योंकि जिस दिन गवर्नमेंट ये कह देगी ना कि जितने की बिल बन रही है उसी पे कस्टम ड्यूटी लगेगा, तो हम क्या करेंगे आपको पता है, मटेरियल हम ही भेज देंगे, डिजाइन जो होगा उसकी डायरेक्टली हम ही पेमेंट कर देंगे, तो वैल्यू बहुत रिड्यूस हो जाएगी और हर कोई यहां पे प्ले करेगा, ठीक है। तो कोई भी मटेरियल वगैरह अगर buyer free of cost supply भी करता है तो वो भी एसेसेबल वैल्यू में जोड़ दिया जाता है। तो ये सब कुछ ऐड करने के बाद बनेगा एफ ओ बी। अब एफ ओ बी पे फ्रेट जोड़ना है और इंश्योरेंस जोड़ना है। आप कहोगे दो चीजें और हैं सर, बताता हूं, ये नॉर्मली नहीं रहेंगी, बहुत छोटी बातें हैं, अगर है तो जोड़ना है।
फ्रेट जोड़ना है, अगर फ्रेट नहीं दिया हुआ है तो बीस परसेंट एफओबी वैल्यू का फ्रेट जोड़ा जाता है। कौन सी एफओबी वैल्यू का, ये वाली या ये वाली, F O B value as per custom वाली पे बीस परसेंट। अगर इंश्योरेंस का खर्चा नहीं दिया है तो one point one two five percent जोड़ा जाता है एफओबी वैल्यू का एज पर कस्टम वाला, ये वाली एफओबी। एक्सपोर्टर जो एफओबी कह रहा है वो नहीं, ठीक है। तो फ्रेट और इंश्योरेंस जोड़ना है। Freight is not provided twenty percent of F O B is freight, and if insurance is not provided one point one two five percent will be taken as insurance, right? Now what is these two charges? Ship demurrage charges and lighterage or barge charges. समझाता हूं, ये देखो, मैंने कहा यहां तक पोर्ट तक आ जाने के खर्चे को कहा जाता है सीआईएफ। अब ये शिप डेमरेज चार्जेस क्या होता है, ध्यान दीजिएगा, मैंने पहले भी आपको डेमरेज चार्जेस के बारे में कुछ बता रखा है। सबसे पहली बात तो वो डेमरेज चार्जेस एकदम अलग है, वो एकदम अलग है, ये डेमरेज चार्जेस अलग है, इसका नाम है शिप डेमरेज चार्जेस। बच्चों भूलना नहीं, ये डेमरेज चार्जेस नहीं है, ये शिप डेमरेज चार्जेस है, ये एकदम अलग चीज है। लेकिन बच्चे तो ऐसे हैं ना कि नया वाला शिप डेमरेज चार्जेस सर हमको क्या बताएंगे, हम तो पुराना वाला भी भूल ही चुके हैं। तो एक बार आपको याद दिला दे, डेमरेज चार्जेस जो पहले हमने बताया था वो क्या था, डेमरेज चार्जेस, और ये है ship demurrage charges. Demurrage charges क्या है कि हिंदुस्तान के पोर्ट जो है वो बहुत बिजी है। बिजी क्यों है? क्योंकि हिंदुस्तान का नब्बे से पंचानवे परसेंट जो import होता है वो समुद्री जहाज से होता है, ना कि हवाई जहाज से। हवाई जहाज का भाड़ा ज्यादा है और इसलिए अफोर्ड करना मुश्किल होता है, तो समुद्री जहाज के जरिए ही हमारे देश का नब्बे से पंचानवे परसेंट import किया जाता है। तो हमारे पोर्ट बहुत बिजी है, खाली नहीं रहते। आपको एक निर्धारित समय दिया जाता है कि देखो भाई साहब तीन दिन के अंदर अपना माल पोर्ट से उठा लेना, अरे दूसरे का माल गिराना है यहीं पोर्ट पे, ठीक है। आपका माल आया है पोर्ट पे पड़ा रहेगा, ऐसा नहीं हो सकता। पोर्ट पे जगह नहीं है, दूसरे का भी माल आ रहा है, उसका भी उतारना है। तो एक निर्धारित समय जो पोर्ट देती है आपको माल उठाने के लिए, अगर आप उस निर्धारित समय में अपना माल नहीं उठाते हो तो पोर्ट आपसे डेमरेज चार्जेस ले लेती है, ठीक है। अब ये सिर्फ डेमरेज चार्जेस क्या है वो एक अलग विषय है, ठीक है। वो कब होता है, जब माल यहां पे उतर जाता है पोर्ट पे और पोर्ट पे कुछ दिन तक पड़ा रह जाता है तो डेमरेज चार्जेस लिया जाता है। वो तो सीआईएफ का पार्ट होता ही नहीं है, क्योंकि सीआईएफ का मतलब क्या होता है, पोर्ट तक आने का खर्चा।
पोर्ट तक आने का खर्चा, ठीक है, that is C I F, right. Port पे माल आ गया, that's all. Port पे माल आ गया वो सी I F हो गया। अब डेमरेज तो तब लगेगा जब पोर्ट पे माल उतर गया और उसके बाद पड़ा रह गया। नो, पोर्ट पे माल आ गया, that's all, वो सी I F हो गया, उसके बाद के खर्चे से कोई मतलब नहीं होता। तो ये डेमरेज चार्जेस से तो कोई मतलब नहीं है, लेकिन शिप डेमरेज चार्जेस से मतलब है। शिप डेमरेज चार्जेस हमेशा पे होता हो ऐसा जरूरी नहीं है, होता क्या है ये समझिए। ये बड़ी वाली जहाज है, ये समुद्र से होके आ रही थी जहां पे पानी का लेवल बहुत ही गहरा था, तो आराम से ये बड़ी वाली शिप पानी में चल पा रही थी। अब जैसे ही समुद्र के किनारे आए तो यहां का पानी का लेवल बड़ा छोटा है, तो ये बड़ी वाली जहाज यहां पे अब चल नहीं पाएगी इस पानी में, मतलब हिंदुस्तान के बहुत पास आने में। तो ये छोटी छोटी जहाजों से फिर क्या किया जाता है, माल उतारा जाता है, ठीक है। और इस जहाज को लाके यहीं पे रोक दिया जाता है और छोटी छोटी जहाजों पे माल लाद लाद के यहां पोर्ट पे लाया जाता है। बात समझ रहे हो कि नहीं? इसको बड़ा करें, ये देखो बड़ी जहाज यहां तक तो आ गई, लेकिन इसके आगे नहीं बढ़ पा रही है। क्यों? क्योंकि पानी का लेवल ही इतना कम है। अब इतने कम पानी में छोटी जहाज चल पाएगी, ठीक है, छोटी छोटी जो नाव है वो चल पाएगी। तो अब बड़ी नाव में ये बड़ी वाली शिप से छोटे वाली शिप में माल उतारा जा रहा है, यहाँ पे शिप लगा दी गई बड़ी वाली, अब यहां से माल उतार उतार के इसमें डाला जा रहा है और पांच छह बार में, दस बार में, बीस बार में माल पोर्ट तक पहुंच जाएगा। तो इस नाव वाले को कुछ देना होगा खर्चा वर्चा इस काम को करने का। हाँ, उसे क्या बोला जाता है पता है बच्चों? उसे बोला जाता है लाइटरेज ऑफ बार्ज। ये अभी शिप डेमरेज बता रहे हैं आपको, इसे बोला जाता है लाइटरेज ऑफ बार्ज। और सुनिए, कभी कभी क्या होता है, इस शिप को यहां पे लाके खड़ा कर दिया गया, ठीक है, और तीन दिन तक मेरा कोई जुगाड़ ही नहीं बना छोटी छोटी शिप से माल उतरवाने का, आके शिप यहीं पे खड़ी है। तो कस्टम पोर्ट वाले कहते हैं तुम्हारी शिप आके खड़ी क्यों है? अरे हटाओ भाई, दूसरे की शिप भी लाके यहीं खड़ी करनी है, जगह घेर के बैठे हो पोर्ट का, तो तुमसे पैसे लिए जाते हैं। अगर तुम्हारी शिप समुद्र में भी खड़ी है ना किनारे लगा के कहीं, तो बाकी दूसरे लोगों की शिप आ नहीं पा रही है ना तुम्हारी शिप की वजह से, तो ये पोर्ट वाले तुमसे पेमेंट लेंगे उसकी, उसे कहा जाता है शिप डेमरेज चार्जेस। अगर शिप आके खड़ी हो गई पोर्ट के आसपास कहीं पे भी और आप माल अपना उतरवा नहीं रहे हो, पोर्ट शिप खड़ी है, तो पोर्ट का नुकसान हो रहा है, इससे दूसरी शिपों को परेशानी हो रही है, वो ला के अपना माल उतार नहीं पा रहे हैं, तो इसलिए आपसे पेमेंट लिया जाता है, उसे कहा जाता है शिप डेमरेज चार्जेस। और ये शिप डेमरेज चार्जेस पे किया जा रहा है क्योंकि आपकी शिप यहाँ पे पानी में खड़ी है और निर्धारित समय से ज्यादा खड़ी रह गई, और ये सिंस खर्चा माल पोर्ट तक पहुंचने के पहले का है और इसीलिए ये सी I F में जोड़ दिया जाता है।
बस आप ऐसे याद रखिए, पोर्ट तक पहुंचने का जितना भी खर्चा है वो सी I F में इंक्लूड किया जाता है, ठीक है। तो कभी कभी फ्रेट और इंश्योरेंस के अलावा दो छोटे खर्चे और लग सकते हैं। एक शिप खड़ी रह गई पानी में आके तो शिप डैमेज चार्जेस लग जाएगा, और दूसरा खर्चा एक ये लग सकता है कि शिप से शिप दम किनारे तक नहीं आ पा रहा है तो छोटी छोटी शिप से माल लाया जा रहा है, उसका खर्चा लग सकता है। अच्छा, कभी कभी छोटी शिप भी लाने की जरूरत नहीं पड़ती, मजदूर लगाए जाते हैं, मजदूर सर पे माल रख रख के क्या करेंगे, वो लेते आएंगे पोर्ट तक। तो जो मजदूरी हमने पे की है मजदूरों को, उसको भी बार्ज ही कहा जाता है, that is also called barge, lighterage and barge. ये छोटी वाली नौका पे माल आए या फिर आ, सर पे रख के मजदूर माल लेके आए, दोनों ही केस में उस चार्ज को लाइटरेज और बार्ज चार्ज कहा जाएगा। वैसे मैं बार्ज का मतलब आपको बताऊं, बार्ज का मतलब क्या होता है? बार्ज का मतलब होता है आ, छोटी नाव, नाव को बार्ज कहा जाता है। ये छोटी नाव वाले चार्जेस है, लेकिन इसका मतलब वो नाव वाले चार्जेस जरूरी नहीं है। अगर मजदूर सर पे भी रख के लाएगा ना तो उसको भी बार्ज चार्जेस ही बोलेंगे, ठीक है। कोई दिक्कत तो नहीं है। इन सबको जोड़ दिया जाएगा तो इसे सी I F कहा जाएगा, और जो सी I F होता है वही क्या होती है बच्चों, एसेसेबल वैल्यू, राइट। यहां तक कोई तकलीफ? परफेक्ट है। Note, assessable value of imported goods is C I F value, right? I know that. Inspection and certification charges, अच्छा ये क्या होता है मैं बताऊं। आ, कुछ केसेस में इंपोर्टर और एक्सपोर्टर के बीच कॉन्ट्रैक्ट होता है कि माल हम पोर्ट पे तभी उतारेंगे जब हम चेक कर करके ही माल उतारेंगे। मतलब वो क्या करेगा, जैसे रुकिए दूसरा डायग्राम बनाता हूं मैं। ये रहा हिंदुस्तान, ठीक है, ये नाव आई यहां पे हिंदुस्तान की एकदम पास में आ गई, ठीक है। अब यहां से माल उतारना है इस पे, तो ये क्या करता है इंपोर्टर, यहीं पे अपना एक आदमी बैठा देता है जहाज पे, और वो सारा माल चेक करेगा। चेक कर करके जितना माल अच्छा होगा वही उतरने देगा, नहीं तो उतरने ही नहीं देगा माल, वो वापस शिप पे चला जाएगा माल। बात समझ में आई? तो इस बंदे को जो इंस्पेक्शन के लिए चार्ज दिया जा रहा है वो चार्ज कब लगा? माल उतरने के पहले पोर्ट पे, इसलिए ये भी जोड़ा जाएगा। ये केस लॉ में डिसाइड हुआ था, तो याद रखिएगा। इंस्पेक्शन एंड सर्टिफिकेशन अगर हो रहा है, इंपोर्टर करा रहा है, जहाज पे ही करा लिया माल उतरने के पहले ही, तो जो वो चार्जेस पे करेगा, सिंस पोर्ट पर पहुंचने से पहले का खर्चा है, इसलिए सी I F का हिस्सा बनेगा, ठीक है। सी I F price का मतलब ये होता है कि पोर्ट तक पहुंचने का खर्चा है, इंपोर्टिंग कंट्री के पोर्ट तक पहुंचने का खर्चा।
If contract is specified for certification by the independent agency for imported goods, then charges incurred on inspection are includable in the assessable value. हाँ, अपना ही आदमी इंपोर्टर बैठा के खुद ही चेक करा लिया तो कोई इंस्पेक्शन का अलग से पेमेंट तो करेगा नहीं, मेरा अपना स्टाफ तो भाई उसको तो हम सैलरी महीने की देते ही हैं, वही बैठ के वहां पे इंस्पेक्शन कर रहा है तो कोई एडिशनल चार्ज तो मैंने पे किया नहीं होगा, तो वो नहीं जोड़ना है। जब हम किसी एजेंसी को ये काम दे दिए, किसी बाहरी इंसान को ये काम दे दिए कि माल जाके चेक करो और जितना अच्छा माल हो बस उतना ही पोर्ट पे गिरवाना, तो जो उसे पेमेंट करूंगा वो सी I F में जोड़ दिया जाएगा। ठीक है, तो जैसे ये दो चीज और जोड़े हो फ्रेट इंश्योरेंस के अलावा, ये भी जोड़े इंस्पेक्शन और सर्टिफिकेशन चार्ज भी। ये कौन से केस में डिसाइड हुआ है? Bombay Dyeing and Manufacturing versus C C. C C मतलब कमिश्नर ऑफ कस्टम। इस केस में ये डिसाइड हुआ कि ये भी खर्चा जोड़ा जाएगा इंस्पेक्शन और सर्टिफिकेशन का, राइट। Case law one, अभी केस लॉ हम लोग देखने जा रहे हैं ये क्या है। मैं आपको फैक्ट समझाता हूं हुआ क्या था इसमें। जो इंपोर्टर है उसने कॉन्ट्रैक्ट किया कि मुझे सनफ्लावर सीड्स चाहिए, और कॉन्ट्रैक्ट हुआ था किस रेट पे, dollar four thirty five C I F, मतलब वो C I F four thirty five dollar का मतलब हो गया कि हमारे देश के पोर्ट तक पहुंचा के वो डॉलर फोर थर्टी फाइव लेगा पर मैट्रिक टन। तो इस रेट में सौदा हो गया था, ठीक है। अब किसी वजह से वो माल जिस समय सौदा हुआ वो जुलाई में ये सौदा हुआ था, ये कॉन्ट्रैक्ट हुआ था, लेकिन उस समय कंसाइनमेंट नहीं भेज पाया एक्सपोर्टर, तो वो बाद में अगस्त में जाके भेजता है वो कंसाइनमेंट, और उसी प्राइस पे भेजता है जो तय हुई थी। हालांकि मार्केट में अगस्त में प्राइस इसकी बढ़ गई थी, वो चार सौ पैंतीस डॉलर नहीं था, वो बढ़ चुकी थी मार्केट में। तो जो कस्टम का ऑफिसर है वो कह रहा है कि भाई आज के दिन में तो मार्केट वैल्यू ज्यादा है, तुम भले चार सौ पैंतीस डॉलर में इंपोर्ट किए हो, हम ज्यादा वाली वैल्यू पे कस्टम ड्यूटी लेंगे। बात समझ में आई? हम इंपोर्टर, हमने चार सौ पैंतीस यू एस डॉलर में जुलाई महीने में सौदा डन कर लिया एक्सपोर्टर से। अब एक्सपोर्टर बेचारा जुलाई महीने में माल भेज नहीं पाया, वो अगस्त में माल भेजता है। तो भाई डन कितने में हुआ था? चार सौ पैंतीस यू एस डॉलर में, तो वो चार सौ पैंतीस यू एस डॉलर के हिसाब से माल भेज रहा है हिंदुस्तान में मुझे अगस्त में भी, जबकि मार्केट में प्राइस ज्यादा हो चुकी है, मान लो पांच सौ यू एस डॉलर हो गई है। तो मेरा कस्टम ऑफिसर अब हिंदुस्तान में दंगा कर रहा है, कह रहा है कि हम कैसे मान लें चार सौ पैंतीस यू एस डॉलर, आज के दिन का तो भाव पांच सौ यू एस डॉलर है, हम कस्टम ड्यूटी तो पांच सौ यू एस डॉलर में लेंगे।
तो अब यहां पे बात आती है रूल थ्री की। बच्चों रूल थ्री में क्या पढ़ा था आपने, वापस से आइए और सुनिए। रूल थ्री कहता है ट्रांजैक्शन वैल्यू ही ली जाएगी, यानी चार सौ पैंतीस यू एस डॉलर लिया जाएगा अगर ये चार कंडीशन सेटिस्फाई होती है। तो हम देखते हैं ये चार कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है कि नहीं। Number one, seller should not have any control. भाई कोई कंट्रोल नहीं है, वो तो मात्र इसलिए चार सौ पैंतीस यू एस डॉलर में दे रहा है क्योंकि जुलाई महीने में कॉन्ट्रैक्ट हो चुका था, वो माल भेज नहीं पाया था, कोई कंट्रोल एक्सरसाइज नहीं कर रहा है। The price sole consideration, हाँ भाई चार सौ पैंतीस यू एस डॉलर के हिसाब से जो पेमेंट कर रहे हैं उसके अलावा कुछ नहीं देंगे। क्या सेल प्रोसीड को बाद में शेयर भी करना है? अरे बिल्कुल नहीं करना है, ऐसा कुछ नहीं है। क्या हम लोग रिलेटेड हैं? बिल्कुल नहीं है, रिलेटेड भी नहीं है। तो भैया फिर कौन मना कर सकता है चार सौ पैंतीस यू एस डॉलर को ना मानने से? तो कस्टम ऑफिसर बिल्कुल गलत कह रहा है, आप बताइए। ठीक है, चार सौ पैंतीस यू एस डॉलर के हिसाब से ही कस्टम ड्यूटी लगेगी। तो हमने लिखा डिसीजन में no, department view is not correct. आज के दिन में मार्केट वैल्यू क्या चल रही है ये बात की जरूरत नहीं है, पहले तो ट्रांजेक्शन वैल्यू ही ली जाती है अगर चार कंडीशन सेटिस्फाई करते हो। वो वो चार कंडीशन नहीं सेटिस्फाई करते, रिलेटेड होते, तो फिर बात आती दूसरे रूल्स की। ठीक है, अगर वो हम चार कंडीशन सेटिस्फाई करते हैं, भाई कोई इन्फ्लुएंस नहीं है उसका, हम लोग रिलेटेड भी नहीं है, तो फिर तो ट्रांजेक्शन वैल्यू पे ही गवर्नमेंट भी कस्टम ड्यूटी लेती है, राइट। आइए अगला केस लॉ देखते हैं, case law two. Case law two क्या है देखिए, Commissioner of Central Excise Mangalore versus Mangalore Refinery and Petrochemicals Limited, revenue contended that demurrage charges paid by the S S C are includable in the assessable value for the levy of custom duty. देखिए क्या कह रहा है, कह रहे हैं कस्टम वाले कह रहे हैं कि डेमरेज चार्जेस जो है वो हम एसेसेबल वैल्यू में इंक्लूड कर देंगे। अरे डेमरेज चार्जेस थोड़ी ना इंक्लूड हो सकता है, डेमरेज चार्जेस तो तब लगता है जब पोर्ट पे आपका माल पड़ा रह जाता है कुछ दिन तक, beyond the time limit given to you, तो डेमरेज चार्जेस देना होता है। भाई पोर्ट पे आने के बाद के खर्चे से तो कोई मतलब ही नहीं है ना है। Assessable value is the C I F value, am I right? हाँ, सिर्फ डेमरेज चार्जेस होता तो भाई वो तो पोर्ट पे आने के पहले पहले लग गया है तो वो जरूर इंक्लूड होता, डेमरेज चार्जेस इंक्लूड नहीं होगा, तो ये गलत है। तो हम लिखेंगे कि demurrage charges are incurred after the goods are reached to Indian port and thus it is a post importation event, import के पहले का है, ठीक है, तो demurrage charges are not includable, इसलिए वो इंक्लूड नहीं होगा, राइट।
आइए फ्रेट के बारे में और इंश्योरेंस के बारे में थोड़ी सी और जानकारी ले लें। फ्रेट अगर हवाई जहाज से आ रहा है तो वो एयर फ्रेट कहते हैं, समुद्री जहाज से आ रहा है तो हम उसको सी फ्रेट बोलते हैं। ठीक है, सी फ्रेट अगर समुद्री जहाज से माल आ रहा है तो जितना भाड़ा लगेगा वो भाड़ा जोड़ेंगे, और अगर नहीं दिया है तो बीस परसेंट ऑफ एफ ओ बी जोड़ेंगे। लेकिन अगर हवाई जहाज से माल आ रहा है तो भाड़ा हम ज्यादा से ज्यादा बीस परसेंट ऑफ एफ ओ बी जोड़ेंगे, उससे ज्यादा नहीं जोड़ेंगे। मैं बताता हूं क्या वजह है इसके पीछे। अगर हवाई जहाज से माल आता है ना तो भाड़ा बहुत ज्यादा लगता है, ठीक है। अब अगर भाड़ा एक तो पहले बहुत ज्यादा लग गया, अब गवर्नमेंट क्या करे, पूरा भाड़ा जोड़ के उस पर कस्टम ड्यूटी ले ले तो पता चलेगा बेचारे इंपोर्टर की तो बैंड बज गई, इतना भाड़ा पहले तो ज्यादा लग गया, हवाई जहाज से माल मंगाया, इतनी कस्टम ड्यूटी लग गई, पता नहीं कुछ बचेगा भी कि नहीं बेचारे को। गवर्नमेंट कहती है अगर तुम हवाई जहाज से माल मंगाओगे ना तो माल की जो एफ ओ बी वैल्यू उसके बीस परसेंट से ज्यादा हम तुमसे भाड़ा जोड़ने को नहीं कहेंगे सी I F निकालने के लिए। ध्यान दीजिएगा, भाड़ा लगेगा कितना, अरे भाड़ा तो हवाई जहाज वाला लेगा ना, वो सरकार थोड़ी ना ले रही है, उसकी बात नहीं कर रहा है। गवर्नमेंट कह रही है मान लो तुम दस हजार यू एस डॉलर का एफ ओ बी वैल्यू का माल मंगाते हो, भाड़ा तुमने कितना दिया उस दस हजार यू एस डॉलर के माल पे, तीन हजार यू एस डॉलर का। गवर्नमेंट कह रही है कि जब हम सी I F निकालेंगे ना, C I F is assessable value, मतलब ऐसे समझ लो जब हम एसेसेबल वैल्यू निकालेंगे टैक्स पेमेंट के लिए तो दो हजार यू एस डॉलर से ज्यादा नहीं जोड़ेंगे। I am repeating my words again, the F O B value of the goods was ten thousand U S dollar. ठीक है, आपने आपने जो मान लिया उसकी एफ ओ बी कितनी, दस हजार यू एस डॉलर। ठीक है, एयर फ्रेट आपने कितना पे किया, तीन हजार यू एस डॉलर। गवर्नमेंट कह रही है कि जब हम एसेसेबल वैल्यू निकालेंगे तो फ्रेट तीन हजार यू एस डॉलर आपने भले पे किया हो, हम दो हजार यू एस डॉलर से ज्यादा नहीं जोड़ेंगे। फायदा दे रही है कि नहीं गवर्नमेंट? फायदा दे रही है मुझे। दो हजार यू एस डॉलर जोड़ेगी तो एसेसेबल वैल्यू कम आएगी, मेरा टैक्सेस कम बनेगा। ठीक है, क्योंकि हवाई जहाज का जो भाड़ा होता है ना वो महंगा पड़ता है, इसलिए गवर्नमेंट थोड़ा सा मुझे कंसिडर कर रही है। अच्छा यही बताओ, अगर समुद्री जहाज भाड़ा होता तो सी फ्रेट होता, दस हजार डॉलर का माल मंगाए और सी फ्रेट होता है इसका तीन हजार डॉलर, तो गवर्नमेंट कितना लेती है? तब तो तीन ही हजार जोड़ेंगे भाई। ये समुद्री जहाज के भाड़े में कोई कंसेशन वगैरह नहीं है, जो है वही पूरा जोड़ा जाएगा। अरे बेसिकली समुद्री जहाज से माल मंगाओगे ना तो इतना भाड़ा लगेगा ही नहीं, इसलिए गवर्नमेंट ने वहां कानूनी नहीं बनाया। अगर लगता है तो जो लगता है वो जोड़ा जाएगा। ठीक है, देख लो फ्रेट अगर एयर फ्रेट गिवन है, यस, तो फिर क्या बोल रहा है, यस, तो एक्चुअल एयर फ्रेट या फिर twenty percent of F O B whichever is less, जो तुम्हारा भाड़ा लगा है वो, या फिर बीस परसेंट ऑफ एफ ओ बी, क्योंकि बीस परसेंट ऑफ एफ ओ बी से ज्यादा नहीं लेंगे, इसलिए which ever is less, ये जोड़ देना है एसेसेबल वैल्यू निकालने के लिए। अच्छा, air freight not no not given, मतलब कि क्या दिए हो, सी फ्रेट। कह रहा है यस, तो एक्चुअल सी फ्रेट, ठीक है। तुम सी फ्रेट भी नहीं दिए हो, अब भाई ट्रक से माल आ गया, क्योंकि कुछ देश से ट्रक से भी माल आ सकता है, जैसे नेपाल से, चाइना से आ सकता है कि नहीं आ सकता है, लैंड रूट है ना हमारे पास। हाँ, अगर कहोगे अमेरिका से ट्रक से माल आ जाए, अरे तो पानी में भी ट्रक चलेगी क्या, वो नहीं पॉसिबल है। लेकिन कुछ देश जो हमारे लैंड से कनेक्टेड है, जहां से रोड है बाकायदा, तो वहां से पाकिस्तान से अगर माल लाना हो तो रोड से भी आ सकता है, ठीक है, चाइना से आ जाएगा, भूटान से आ जाएगा, नेपाल से आ जाएगा, ये सब लैंड रूट है हमारे पास। तो इन सब देशों से माल अगर आ रहा है और हमने सी फ्रेट भी पे नहीं किया है तो बीस परसेंट ऑफ एफ ओ बी। फिर से रिपीट करूं, अगर हवाई जहाज से माल आ रहा है तो जो भाड़ा लगा या फिर बीस percent of F O B whichever is less, और अगर समुद्री जहाज से भाड़ा आ रहा माल आ रहा है तो जो भाड़ा लगा है, और अगर भाड़ा तुमको नहीं पता है तो बीस परसेंट ऑफ एफ ओ बी। Insurance के केस में अगर इंश्योरेंस का खर्चा दिया है प्रॉब्लम में, गिवन इन प्रॉब्लम यस, तो ऐड कर दीजिए, और अगर इंश्योरेंस का खर्चा नहीं दिया है तो one point one two five percent of F O B shall be added. कोई दिक्कत यहां तक? तो किस तरीके से एसेसेबल वैल्यू निकाली जाती है? एक्स फैक्ट्री प्राइस में फैक्ट्री से एक्सपोर्टिंग कंट्री के शिप तक माल चढ़ा देने का खर्चा होता है एफ ओ बी, लेकिन अगर कुछ चालाकियां की गई हैं तो एफ ओ बी में वो चालाकियां जोड़ दी जाती हैं, तो उससे बनता है F O B as per custom. उसमें फ्रेट और इंश्योरेंस और जोड़ दिया जाता है एक्सपोर्टिंग कंट्री के पोर्ट से इंपोर्टिंग कंट्री के पोर्ट तक लाने का खर्चा, तो ये बन जाता है C I F and that is called assessable value, right. और फ्रेट इंश्योरेंस अगर नहीं पता है तो कितना जोड़ा जाता है, ये सारी चीजें हम लोग ने देख ली। अगली क्लास में हम आएंगे तो आपके साथ इलस्ट्रेशंस को करेंगे, राइट, और इलस्ट्रेशन कुछ करने के बाद कुछ और भी चीजें पढ़नी है मुझे, वो सब भी देखेंगे। आज की क्लास को यहीं पे स्टॉप करते हैं, right. See you in the next class, will do with illustrations.